JTC Holidays प्रस्तुत करता है Goa virtual tour. Tito's street यह एक ऐसा क्लब है जो विशेष रूप से अपने प्रमुख स्थान और इसकी शीर्ष सेवा के कारण बहुत अधिक भीड़ को आकर्षित करता है। गोवा के उत्तरी तट पर एक छोटा सा गांव अंजुना, गोवा के उन कुछ दर्शनीय स्थलों में से एक है जहां बहुत सारे पर्यटक आते हैं। गोवा का सबसे बड़ा समुद्र तट, कलंगुट बीच को प्यार से समुद्र तटों की रानी के रूप में भी जाना जाता है। दूधसागर जलप्रपात गोवा कर्नाटक सीमा पर स्थित है और भारत के दर्शनीय स्थलों में से एक है। पुर्तगालियों की एक और विरासत, फोर्ट अगुड़ा 1612 से अरब सागर का सामना करने वाले समुद्र तट पर सख्त खड़ा है, जब इसे हमलावर डच और मराठों के खिलाफ रक्षा प्रदान करने के लिए बनाया गया था। बागा बीच गोवा के सभी दर्शनीय स्थलों में सबसे प्रसिद्ध है और गोवा आने वाले पर्यटक के रूप में आप वास्तव में गोवा नहीं गए हैं यदि आप बागा नहीं गए हैं। क्लब क्यूबाना खुद को night club in the sky कहता है। यह उत्तरी गोवा में अपोरा पहाड़ी की चोटी पर एक दूरस्थ स्थान पर स्थित एक क्लब के लिए उपयुक्त नाम है और यह गोवा में घूमने के लिए शीर्ष स्थान भी है। यह गोवा में दर्शनीय स्थलों की यात्रा के लिए सबसे अधिक बार देखे जाने वाले स्थानों में से एक है। गोवा की राजधानी में स्थित सुंदर चर्च का अतीत के साथ एक लंबा अनुभव रहा है। एक तरफ कलंगुट बीच से दूसरी तरफ फोर्ट अगुड़ा तक दौड़ते हुए कैंडोलिम बीच है। इस समुद्र तट पर दी जाने वाली दिन की गतिविधियां इसका सबसे अच्छा आकर्षण हैं। यह समुद्र तट कैंडोलिम बीच से जुड़ा हुआ है और इसके किनारे के एक छोर पर अगुड़ा का किला है। नतीजतन यहाँ के पर्यटक आकर्षण कैंडोलिम के समान ही हैं। एक कैसीनो क्रूज आवश्यक है, बुनियादी स्तर पर एक रेस्टोरेंट, लेकिन उन लोगों के लिए अतिरिक्त कैसीनो सुविधाओं के साथ जो वेगास शैली के मनोरंजन में हाथ आजमाना चाहते हैं। अंजुना फ्ली मार्केट गोवा में सर्वश्रेष्ठ में से एक है। यह समुद्र तट के दृश्य के लिए एक दिलचस्प सेट है और केवल नवंबर के मध्य से अप्रैल तक संचालन में है। बेशक गोवा में पानी से जुड़ी गतिविधियों में कोई कमी नहीं है, लेकिन गोवा के ऊपर और नीचे विभिन्न समुद्र तट पर्यटकों को कई विकल्प प्रदान करते हैं। ये विकल्प सभी एक ही स्थान पर नहीं पाए जाते हैं।
युवाओं के लिए गोवा में घूमने के लिए कली एक आवश्यक स्थान है। यह क्लब कई प्रकार के आवास विकल्प भी प्रदान करता है ताकि आप वास्तव में एक या दो दिन के लिए यहाँ रुकना चुन सकें। इस पर विश्वास करने के लिए आपको वास्तव में दीवार द्वीप देखना होगा। यह गोवा की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है। तथ्य यह है कि गोवा में पागल पार्टी दृश्य के साथ इतनी छोटी, प्राचीन और सरल जगह मौजूद हो सकती है। यदि आप साहसिक खेलों और क्लबिंग पर शांत अनुभव पसंद करते हैं, तो मंडोवी रिवर क्रूज गोवा में सबसे अच्छी गतिविधियों में से एक है जिसे आप आजमा सकते हैं। पालोलेम गोवा के सबसे खूबसूरत समुद्र तटों में से एक है, या कम से कम तब तक हुआ करता था जब तक कि यह झोपड़ियों और फेरी वालों के रूप में व्यावसायीकरण से आगे नहीं बढ़ गया। गोवा में अपने आप को आनंदमय समय का उपहार दें, अपनी यात्रा को सार्थक बनाने के लिए सिंक नाइट क्लब को हिट करें। यह खूबसूरत नदी गोवा के उत्तरी भाग के साथ बहती है और अंततः अरब सागर में मिल जाती है। एक बार एक विशाल, कमांडिंग संरचना जो कई लड़ाइयों का स्थल था और जो पुर्तगालियों के हाथों से भारतीयों को पारित किया गया था और अपने लंबे इतिहास में कई बार वापस आ गया था, चापोरा किला गोवा में घूमने के लिए एक अच्छी जगह है। गोवा में वागातोर बीच पर्यटकों और यात्रा के प्रति उत्साही लोगों को जीवन भर के अनुभव का अवसर प्रदान करता है। आप अपनी छुट्टी का सबसे अच्छा समय बटरफ्लाई बीच पर बिता सकते हैं जो दक्षिणी गोवा में पालोलेम बीच के उत्तर में है। गोवा के सभी पर्यटन स्थलों में सबसे महत्वपूर्ण और कैथोलिकों के लिए एक केंद्रीय स्थल चिन्ह में से एक, बोम जीसस बेसिलिका वह स्थान है जहां सेंट फ्रांसिस जेवियर का भ्रष्ट शरीर रखा गया है। अरामबोल बीच उत्तरी गोवा में स्थित है और पहली बार लोकप्रिय हुआ जब लोग बागा और कलंगुट समुद्र तट की भीड़ से बचने के लिए इसमें आए। सनबर्न गोवा गोवा में आयोजित एक वार्षिक इलेक्ट्रॉनिक नृत्य संगीत समारोह है, जिसे पूरे एशिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा सभा होने का दावा किया जाता है। प्यार और आत्महत्या से जुड़े दुखद इतिहास वाला एक छोटा समुद्र तट, डोना पाउला बीच गोवा में घूमने के लिए शीर्ष स्थान है। उत्तरी गोवा समुद्र तट खंड के अंत में स्थित अश्वम बीच आगंतुकों द्वारा अपेक्षाकृत कम है और परिणामस्वरूप असाधारण रूप से शांत और शांत है।
गलगीबागा बीच गोवा में परिवार के साथ घूमने के लिए कई जगहों में से एक है। यह दक्षिण गोवा में स्थित है और बहुत से लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं। बेनौलिम बीच कोलवा समुद्र तट से केवल दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह आराम करने के लिए एक अच्छी जगह है। मोबोर बीच वास्तव में कवेलोसिम बीच का सबसे दक्षिणी छोर है। यह समुद्र तट का अधिक सक्रिय छोर भी है। दक्षिण गोवा में सबसे लोकप्रिय समुद्र तट कोलवा बीच गोवा का एक पर्यटन स्थल है। समुद्र तट में सफ़ेद रेत का एक बहुत ही प्यारा खिंचाव है जो लगभग 25 किलोमीटर तक फैला हुआ है। पणजी से 7 किलोमीटर की दूरी पर यह समुद्र तट लोकप्रिय पर्यटकों की नज़रों से छिपा हुआ एक छोटा सा रत्न है। यह समुद्र तट की शांत और प्राचीन प्रकृति को बनाए रखने में बहुत मददगार है। गोवा के सबसे महान कैसीनो में से एक, बिग डैडी कैसीनो पर जाएँ और वास्तविक जैकपॉट जीतने के लिए विभिन्न गेम खेलने में कुछ समय बिताएँ। यह गोवा की उन जगहों में से एक है जहां आपको लंबे समय तक पार्टी करना है तो आपको ज़रूर जाना चाहिए। अंजुना समुद्र तट पर स्थित यह अपनी तरह का अनूठा क्लब है। अपने दस्ते के साथ एक ऊर्जावान और मस्ती भरी रात का आनंद लें और हैमर्स में शानदार समय बिताएँ। जब आप गोवा में हों तो आपको कुछ बेहतरीन रोमांच प्रदान करने के लिए तैयार किया गया। लव पैशन कर्मा को शहर का सबसे अच्छा पार्टी क्लब माना जाता है, जो अपने ग्राहकों को शानदार संगीत, ट्रिपी लाइटिंग और एक डांस फ्लोर और एक डीजे से बना एक अद्भुत वाइब के साथ हिट करता है। गोवा में सबसे लोकप्रिय नाइट लाइफ स्थानों में गिना जाता है। क्लब टीटो एक नाइट क्लब है, जो इस क्षेत्र में सबसे अधिक होने वाली कुछ घटनाओं की मेजबानी के लिए जाना जाता है। गोवा में घूमने के लिए सैकड़ों जगह हैं, लेकिन बोंडला वन्यजीव अभयारण्य गोवा के अन्य पर्यटन स्थलों से काफ़ी अलग है। म्यूजियम ऑफ क्रिश्चियन आर्ट 1994 में बनाया गया था और यह गोवा का एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण है। समुद्र तटों में से एक को हिट करने के लिए उत्तरी गोवा जा रहे हैं? कुछ समय अवश्य निकालें और लामगुआ गुफाओं की यात्रा करें। गोवा के छिपे हुए पर्यटन स्थलों में से एक। गोवा में दो अंतर्देशीय किलों में से एक अभी भी बरकरार है। कोरजुइम किला पर्यटकों के साथ एक लोकप्रिय स्थान है और समुद्र तटों से एक अच्छा ब्रेक बनाता है।
राज्य में एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण मंगुशी मंदिर आप में से उन लोगों के लिए एक महान जगह है जो पश्चिमी समुद्र तटों से दूर प्रामाणिक गोअन जीवन का स्वाद लेना चाहते हैं। राज्य में एक प्रमुख पर्यटक आकर्षण मंगुशी मंदिर आप में से उन लोगों के लिए एक महान जगह है जो पश्चिमी समुद्र तटों से दूर प्रामाणिक गोअन जीवन का स्वाद लेना चाहते हैं। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।